इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Google Document application के अंदर। अगर आपको इस तरीके से लिखा हुआ आता है no files available offline, tab available offline in a file menu so that you can keep working on it offline. तो बेसिकली अगर इस तरीके का इशू आ जाता है तो इस तरीके के इशू को हम कैसे सोल्व कर सकते हैं ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो अगर ऐसा इशू आ जाता है तो इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ से जो है मिनिमाइज़ कर देना होगा और मिनिमाइज़ करने के बाद सेटिंग्स में जाना होगा। सेटिंग्स में चलते हैं और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर आपको आ, फिर एक दफ़ा अपने नेटवर्क इंटरनेट पर जाना है और यहाँ पर एक दफ़ा एरोप्लेन मोड को लगा देना है और उसके बाद बंद कर देना है। फिर बैक ला देना है और बैक लाने के बाद सबसे नीचे जाना है सिस्टम में, तो सिस्टम को भी खोल लेना है। सिस्टम को खोलने के बाद यहाँ पर डेट एंड टाइम पर जाना है। डेट एंड टाइम पर जाने के बाद यहाँ पर आपको लिखा हुआ आएगा सबसे ऊपर नेटवर्क प्रोवाइडेड टाइम जोन, इस तरीके से लिखा हुआ आएगा। ये दोनों यहीं पर ही है, ऑटोमेटिक चाहे लगा सकते हैं, दोनों एक है। क्या आपके वहाँ अलग लिखा हुआ आता है ऑटोमेटिक टाइम जोन, तो वो भी लगा सकते हैं या खुद से भी डिसाइड कर सकते हैं। तो ये आपको करना होगा। फिर उसके बाद यहाँ से बैक ला दीजिए, अगर अगर आप ये कर देते हैं फिर बैक ला दीजिए, फिर बैक ला दीजिए और अपने प्ले स्टोर में जाइए और यहाँ पर सर्च करिए गूगल डॉक्यूमेंट्स जो एप्लीकेशन है और उसके बाद यहाँ पर अपडेट आ जाता है तो अपडेट कर लीजिए, ठीक है। अपडेट करने के बाद आपके सारे इशू जो होंगे वो सोल्व हो जाएंगे और आपकी जो प्रॉब्लम हो वो भी सोल्व हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी सोल्व नहीं हो रही है तो फिर बैक ला दीजिएगा यहाँ से भी और अपने फ़ोन की सेटिंग्स में दोबारा जाइएगा और यहाँ पर ऐप्स एंड नोटिफिकेशंस में जाइएगा, सी आर ऐप्स को खोल लीजिएगा और यहाँ पर जो है आपको एप्लीकेशन को फाइंड कर लेना है। तो यहीं कहीं पे होगा, ये रहा, मिल गया, इसे खोल लेते हैं। एक दफ़े तो फोर्स स्टॉप कर दीजिएगा यहाँ पर और परमिशंस में जाइएगा तो स्टोरेज की परमिशंस को अलाउ कर दीजिएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको मोबाइल डेटा एंड वाईफाई पर जाना है, तो यहाँ पर आपको बैकग्राउंड में डेटा को स्टार्ट कर देना है। अनरिस्ट्रिक्ट डेटा भी खुल जाएगा उसके बाद, तो उसको बंद रख देना है, ठीक है। तो आपको ये करना है और ध्यान रहिए अगर आपके में अलग तरीके की सेटिंग्स आती है जैसे वाईफाई या मोबाइल डेटा, तो उसको भी आप जो है ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको इतना बस करना है और कुछ भी नहीं करना। तो अगर यहाँ पर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो आप लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।